हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT EXPERT 666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम एक अजीब रीडिंग कर रहे हैं, ठीक है गाइस, थोड़ी सी अनोखी रीडिंग है, ठीक है। चलिए मैं बताती हूँ क्या करने वाले हैं आज, ठीक है। <clears throat> आप किसी का भी नाम सोचिए मन में, दिल में, दिमाग में, ठीक है। आ, मैं तीन चार कार्ड निकालूंगी, उसके बाद में बताऊंगी इंसान आपके बारे में क्या सोचते हैं। तो किसी का भी नाम सोचकर एक कार्ड को आपको चुनना है, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या आता है, फिर मैं आपको डिटेल में बताऊंगी इंसान आपके बारे में क्या सोचते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं थ्री कार्ड्स निकालूंगी आपके लिए और फिर आप देख सकते हैं, अलग-अलग इंसानों के लिए भी आप ये रीडिंग देख सकते हैं। personal reading के लिए आपको स्क्रीन पे एक नंबर मिल जाएगा, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, मैसेज करिए, कॉल मत करिए, ठीक है। व्हाट्सअप मैसेज का, व्हाट्सअप मैसेज के लिए एक नंबर दे रखा है मैंने personal reading के लिए, तो स्क्रीन पे आ रहा होगा, उस नंबर पे मुझे मैसेज करिएगा, ओके। बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस लेती हूँ personal reading के, कहीं सोचने की ज़रूरत नहीं है। चलिए देखते हैं, रीडिंग में आ जाते हैं गाइस। हम थ्री कार्ड्स निकालेंगे। Okay, first card, second, third, okay. तीन कार्ड निकाले हैं मैंने, ठीक है। आप अलग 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 इंसानों के बारे में भी देख सकते हैं, पूरी रीडिंग देख सकते हैं अलग अलग इंसानों के लिए। तो कार्ड नंबर वन किसी एक इंसान के लिए, कार्ड नंबर टू किसी और के लिए और कार्ड नंबर थ्री किसी और के लिए, ठीक है। तो ये इंसान आपके बारे में सोचते क्या हैं ये हम पता लगाएंगे, ठीक है। तो मैं कार्ड्स को पहले दिखा लेती हूँ अपने, या तो वन टू थ्री नंबर से चूज़ कर लीजिए या फिर आप कार्ड देख के चूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहला कार्ड है ऑल दैट ग्लिटर, नंबर सिक्सटीन का, <clears throat> ये नंबर वन कार्ड है। <clears throat> नंबर टू है milk and honey, number fifty one, ठीक है। <clears throat> और नंबर थ्री है इमेजिन, नंबर ट्वेंटी, ठीक है। तो मैंने तीनों कार्ड आपको बताए हैं, आप अपने इंट्यूशन से या फिर इनको कलर को या फिर कार्ड्स को देखकर भी चूज़ कर सकते हैं। वन टू एंड थ्री, तीनों में से कोई भी। <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, मेरा थोड़ा सा गला ख़राब है। ओके, सो गाइज स्टार्ट करते हैं हम कार्ड नंबर वन से। ऑल राइट, तो card number one sixty number का कार्ड है। सबसे पहले इनके बारे में बताती हूँ, ये इंसान क्या सोचते हैं। एक्चुअली इंसान जो है आपके बारे में ये सोचते हैं कि आप थोड़े बदल गए हो, ठीक है। अम, ये इंसान ऐसा सोचते हैं, नंबर सेवन भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, सिक्सटी नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है। ये इंसान आपके बारे में ये सोच रहे हैं कि आप पहले से बदल गए हो। पहले आप जिसे कहते हैं ना चमकीली चीज़ों के पीछे भागते थे, जो चमकता था यानी कि शान शौकत, सुंदरता, इन चीज़ों के पीछे, पैसा, ठीक है, इन चीज़ों के पीछे आप भागते थे। लेकिन अब आप सुधर रहे हो, कहीं ना कहीं बदल गए हो। आप कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना ऑथेंटिसिटी पहचान गए हो, सोने की परख करना आपको आ गया है। जैसे सच्चा सोना जैसे जैसे कहते हैं ना उसकी अलग पहचान होती है, ठीक है। हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, उसी तरह आपको एक जैसे बदलाव आ रहा है, आप रिश्तों को समझने लगे हो, सच्चे रिश्तों को समझने लगे हो, सच्चे सोने की पहचान आपको हो गई है। इस तरह से इंसान आपके बारे में सोच रहे हैं, यानी कि आप जो है अब प्यार को समझने लगे हो, सच्चे प्यार को समझने लगे हो और आप में कहीं ना कहीं बदलाव आ रहा है, जिसके कारण अब आप पहली वाली चीज़ों के बारे में नहीं सोच रहे हो। चमकती चीज़, जैसे कहते हैं ना रिश्तों में पैसे को लेकर, रिश्तों में चमक चमक, चमकती चीज़ों के पीछे भागना, आपने सुंदरता के पीछे भागना, पैसों के पीछे भागना छोड़ दिया है, ठीक है। इस तरह की सिचुएशन आपके बारे में सोच रहा है इंसान, ठीक है। और आपने एक बात और मुझे यहाँ पे इस कार्ड को देख के नज़र आ रही है, शायद आपने हो सकता है कि अपने जीवन में जैसे शान शौकत को प्रायोरिटी दी है, ठीक है, लग्जरी लाइफ को प्रायोरिटी दी है, ठीक है, लेकिन अब जो है उन चीज़ों से आपका लगाव नहीं है, ठीक है। आप जैसे कहते हैं ना बहुत बड़े बदलाव से गुजर हो, ये चीज़ आपको मायने नहीं रखती, आपकी एक अवेकनिंग हुई है और बहुत ज़्यादा बदलाव से आप गुजर रहे हो, लेकिन अब चीज़ों के पीछे भागना आपने छोड़ दिया है, ठीक है। पैसा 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 करना आपने छोड़ दिया है और एक अच्छी जैसे जैसे कहते हैं ना किसी ने अपना मुखौटा उतार दिया ऊपर से, ठीक है, असलियत में रियलिटी में ग्राउंडेड होकर आप जी रहे हो, ठीक है। इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है इस इंसान की, आपके बारे में थिंकिंग बता रही हूँ। और क्या सोच रहे हैं चलिए देखते हैं आपके बारे में ये इंसान <clears throat> क्या सोच रहे हैं, जिनके बारे में मेरे व्यूअर्स सोच रहे हैं। Card number one, card number one वाले क्या सोच रहे हैं और आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। तो सबसे पहला कार्ड है मेरे पास सेवन ऑफ कप्स। स्टिल ये आपके लिए जो भी सोच रहे हैं उसमें कन्फ्यूजन है, ठीक है। ये सोच तो रहे हैं कि आप में बदलाव हो गया, लेकिन कहीं ना कहीं आपके पास ऑप्शंस को लेकर ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में है, आपकी एनर्जीज़ को लेकर ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में है। ये कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना आपके साथ जैसे आना है तो इनको रास्ता नज़र नहीं आ रहा कि कैसे नज़र आए, ठीक है। और क्या सोच रहे हैं, ये डेफिनेटली आपसे रिकनसाइल होना चाहते हैं। कोई सेजिटेरियस साइन का होना चाहिए, धनु धनु राशि का होना चाहिए, बट ये डेफिनेटली आपके एक्स हो सकते हैं जो कि आपके लाइफ में वापस आना चाहते हैं। आपके बारे में ये सोच रहे हैं कि आप बदल रहे हो, ठीक है। कहीं ना इनको कुछ रियलाइजेशंस हो रहे हैं और ये रियलाइजेशन आपसे रिकनसाइल करने के हैं, ठीक है। आप किसी एक्स की बात कर रहे हो तो डेफिनेटली ये एक्स जो है आपकी लाइफ में दोबारा आना चाहते हैं। ये आपके बारे में यही सोच रहे हैं कि आपको भी रिकन्सलेशन चाहिए, आपको भी दोबारा इनके साथ आना है, आपको कुछ रियलाइजेशन हो रहे हैं, आप कन्फ्यूजन में हो, इस तरह से आपके बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। और और क्या सोच रहे हैं, कहीं ना कहीं आप जो है अपने जैसे दिल के हार्ट को, जो कि जैसे कहते हैं ना किसी हार्ट ब्रेक से गुजरे हो, फैमिली ड्रामा चल रहा था आपका, उससे आप बाहर आ रहे हो। और क्या सोच रहे हैं, ये डेफिनेटली यही सोच रहे हैं आपके बारे में कि आपको कुछ चीज़ें रियलाइज़ होने लगी, जैसे कि मैंने कहा कि आप बड़े बदलाव से गुजर रहे हो। अब आप जैसे कहते हैं ना किसी चीज़ को हील करने जा रहे हो, आपने बहुत धोखे झेले हैं या अपना फैमिली कोई प्रॉब्लम झेला है, ठीक है, उससे आप बाहर आ रहे हो, या लिटरली आपका दिल टूटा है किसी बात को लेकर, तो अब आप उसको हील करके वापस प्रिपेयर कर रहे हो, रेडी हो रहे हो, ठीक है। इस तरह की चीज़ें आपके बारे में सोच रहे हैं। लास्ट वन क्या है और क्या सोच रहे हैं, यस आप सोच रहे हो कि आपके बारे में यही सोच रहे हैं कि आप अपने जीवन से उदास और निराश थे, लेकिन आप जो है आप कहीं ना कहीं एक निराशा के भाव से हटकर आप उजाले की ओर देख रहे हो, कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना एक नई शुरुआत की देख रहे हो, कहीं ना कहीं आपको एक रियलिटी चेक मिला है और यस ये जो है कहीं ना कहीं सूर्य की किरण दिखाई दे रही है, यानी कि एक सच्चाई के साथ आप आगे बढ़ना चाहते हो। यस हायरोफेंट का कार्ड है, आप कमिटमेंट की सोच रहे हो, आप कहीं ना कहीं अपनी शादी को लेकर जैसे कहते हैं ना क्लियर कट सोच रहे हो, आप सही रास्ते पर आप चलने लगे हो। पहले हो सकता है कि आपके पास चॉइसेस थी, लेकिन अब जो है आप सुधर रहे हो, आपको कुछ चीज़ें रियलाइज़ हो रही है और अपने हार्ट ब्रेक को झेल कर या पुराने रिश्तों को छोड़कर अब आप परमानेंट कमिटमेंट चाहते हो, ठीक है। तो कोई टॉरस भी हो सकता है, लेकिन साइन पे मत जाएगा। तो कार्ड नंबर वन वाले आपके बारे में ये सोच रहे हैं, ठीक है। ये जिनके बारे में भी रीडिंग थी, ये इंसान जो है कहीं ना कहीं आपके बारे में बहुत अच्छा सोच रहे हैं कि आप बदल रहे हो, आप पहले जैसे नहीं रहे, आपको अब परमानेंट कमिटमेंट चाहिए, कैजुअल रिलेशनशिप्स आपको नहीं चाहिए, ठीक है। कुछ रियलिटी चेक आपको मिला है, ठीक है, उससे आप सुधर रहे हो और कहीं ना कहीं आशा की किरण आपको दिखी है, ठीक है। कहीं ना कहीं आप कमिटमेंट के लिए रेडी हो रहे हो अब, ठीक है। इस तरह की बातें ये इंसान आपके बारे में सोच रहे हैं। तो इस रीडिंग से आपको कुछ भी कनेक्टिविटी मिली तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। मैं नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मिलती हूँ, यानी कार्ड नंबर टू में, ठीक है। हेलो गाइस, अब हम बारी है कार्ड नंबर टू की, जिन्होंने आपने किसी का नाम सोचकर कार्ड नंबर टू चूज़ किया था, यानी कि ये वाला कार्ड मिल्क एंड हनी वाला नंबर फिफ्टी वन लिखा हुआ है इस पर, ठीक है। तो ये इंसान आपके बारे में क्या सोचते हैं? तो अगर रियलिटी बताऊं तो आपके बारे में ये रिश्ते में बहुत अच्छा सोच रहे हैं, ठीक है। आपका रिश्ता ऑलरेडी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और ये जो इंसान है आपके साथ बहुत सारी ज़िंदगी को आगे तक इमेजिन कर रहे हैं, ठीक है। एक्चुअली आपसे रिश्ते को और ज़्यादा, जैसे कहते हैं ना, बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाना चाहते हैं, ठीक है। आपसे जो भी इनका रिश्ता है, प्यार मोहब्बत है या जैसा भी रिश्ता है, उसको एक एक लेवल तक आगे बढ़ाना चाहते हैं, ठीक है। मिल्क एंड हनी का कार्ड है। यस, मुझे ऐसा लगता है कि ये जैसे कहते हैं ना, मिल्क तो बना हुआ है पर उसमें हनी ऐड करके आपके रिश्ते को और भी स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं, यानी कि बहुत प्योरिटी के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। और यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छी जैसे गज की मूर्ति मुझे यहाँ पे जैसे जैसे कहते हैं ना एलिफेंट का कोई साइन है, तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत कुछ शुरुआत कर भी चुके हो आप इस बात की, ठीक है। और आप कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी में रंग भर देना चाहते हो, अपनी अपने लव को एक बहुत अच्छे तरीके से नए पैमाने पर आगे बढ़ाना चाहते हो। एक स्टेप आपकी लव लाइफ आगे बढ़ने वाली है, ऐसा मैं कहूँगी, ठीक है, क्योंकि आपके पास सारे टूल्स हैं, आपकी जो सिचुएशन है उसमें आपको कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना क्लियरिटी मिली है। अब जैसे कहते हैं ना आपके सामने एक रेनबो आपको दिखाई दे रहा है और आगे जैसे खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। तो ये इंसान आपके बारे में बहुत अच्छा सोच रहा है। ये जो भी हो सकता है आपसे कमिटेड है या फिर आपको कमिटमेंट को लेकर कुछ क्लियरिटी मिली है, यानी कि आप दोनों का रिश्ता जो है और भी अच्छा होने वाला है आने वाले टाइम में। इनको ये आशा है और आपके बारे में यही सोच रहे हैं कि आपका रिश्ता इनसे बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बने, ठीक है। और क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, चलिए देखते हैं। यूनिवर्स हमें गाइड करें। नंबर टू के बारे में बताइए। कार्ड नंबर टू, ये इंसान आपके बारे में क्या सोच रहे हैं? कार्ड टू नंबर वाले व्यूअर्स के पार्टनर क्या सोच रहे हैं, मेरे व्यूअर्स के बारे में क्या सोच रहे हैं?
ओके, एक कार्ड आ गया यहाँ पे देखिए, टेन ऑफ वॉन्स का कार्ड है। ये इंसान जो है आपके बारे में ये सोच रहे हैं कि आपके हार्ट की हीलिंग हो चुकी है, ठीक है। आप किसी बर्डन से बाहर आ रहे हो, आप जो प्रेशर झेल रहे थे उससे बाहर आ रहे हो, कहीं ना कहीं आप अपना बोझ जो है कहीं ना कहीं ज़िंदगी से उतारने वाले हो, ठीक है। इस तरह की बातें आपसे सोच रहे हैं। आपके बारे में ये सोच रहे हैं कि आप जो है किसी बोझिल चीज़ से बाहर आ रहे हो, यानी हो सकता है कि आपका रिश्ता अभी तक स्टक हो, लेकिन अब जो है कहीं ना कहीं वर्कआउट हो रही हैं चीज़ें, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। देखिए, आपका एक कोई सीक्रेट रिलेशनशिप हो सकता है, ये बहुत ही इंट्यूटिव इंसान है जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, ठीक है। तो ये इंसान जो है आपको इंट्यूटिवली बहुत ज़्यादा, जैसे कहते हैं ना, सीक्रेट कनेक्शन में रखना चाहते हैं, आपको एक सीक्रेट वुमेन बना के रखना चाहते हैं, या फिर मैन भी हो सकता है, ठीक है। आपका रिलेशनशिप मुझे इनसे सीक्रेट दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये जो है कहीं ना कहीं बहुत ही इंट्यूशन को, अपने दिल को आपसे कनेक्ट फील करते हैं, ठीक है, और आपसे बहुत ज़्यादा कनेक्टिविटी इनको महसूस होती है, ठीक है। जो कनेक्शन आपसे फील होता है वो इनको लगता है कोई स्पिरिचुअल कनेक्शन है, ठीक है। आपका बॉन्ड इनके साथ इनको ऐसा फील होता है जैसे कि हो सकता है कि ये पहले से आपको जानते हैं, पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है, या फिर जो कनेक्टिविटी आपसे फील होती है और किसी से नहीं होती, ठीक है। और क्या सोचते हैं आपके बारे में, यूनिवर्स हमें गाइड करें। यस, ये आपसे एक नई शुरुआत करने की सोच रहे हैं क्योंकि इनके दिमाग से जो प्रेशर था, वो बर्डन था, वो उतर रहा है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं बहुत क्लियरिटी के साथ आपके साथ एक स्टेबल शुरुआत करना चाहते हैं, एक नई शुरुआत ऐसी जहाँ पे हो सकता है अपनी फीलिंग्स को ज़्यादा नहीं बता पाए, लेकिन आपके साथ एक स्टेप आगे बढ़ना चाहते हैं। ये नई शुरुआत करने की सोच रहे हैं। आपके बारे में और क्या सोच रहे हैं? आपके साथ एक नई शुरुआत तो ये सोच रहे हैं, और क्या सोच रहे हैं? यस, इन्होंने अपनी लाइफ में बहुत सारे लोगों को कट ऑफ किया है, या रिसेंटली इनका डिवोर्स हुआ है, या फिर जैसे कहते हैं ना कि इनकी लाइफ में जब से आप आए हो खुशियाँ हुई है, लेकिन उससे पहले इनका प्रैक्टिकल माइंड था, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने जब भी शुरुआत की रिश्तों की, इन्होंने कुछ ना कुछ फेस किया है, ठीक है। तो अभी जो है ये बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं भुगत भोगी इंसान, यानी कि कहीं ना कहीं इन्होंने रिलेशनशिप को बहुत प्रैक्टिकल साइड से देखा है, इन्होंने किसी को कट ऑफ किया है, ठीक है, और अब जो है आपके साथ लाइफ को अच्छी तरह जीना चाहते हैं। एक्चुअली ये इंसान आपके लिए भी प्रैक्टिकल सोच रहा है और प्रैक्टिकल अप्रोच पे ही आपको जैसे कहते हैं ना एक स्टेबल रिलेशनशिप में लाना चाहता है। अब ये कैजुअली नहीं रहना चाहते, आपके साथ प्रैक्टिकली चलना चाहते हैं, यानी कि अगर करना होगा तो मैरिज या कमिटमेंट की बात ही करेंगे, ठीक है। आपका इनका सीक्रेट कनेक्शन है, पर मुझे ऐसा लगता है ये इंसान जो है आपके बारे में यही सोचते हैं कि आपने रिश्तों को छोड़ा है, आपने किसी को छोड़ा है, आपके रिश्ते अच्छे नहीं चले हैं, ठीक है। अब आप डिवोर्स के बाद इनसे कनेक्ट होने जा रहे हो, तो ये चाहते हैं कि आपको पूरी पूरी, पूरा पूरा प्यार दें और आपके साथ एक स्टेबल रिलेशनशिप बनाएं, ठीक है, जिसमें बैलेंस हो, जिसमें स्टेबिलिटी हो, ठीक है। तो बहुत ही इंट्यूशन से सोच रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा हाई रिगार्ड्स में भी देख रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा एजुकेटेड हो गए इस तरह से, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं आपको जो है प्यार देना चाहते हैं क्योंकि आपने रिश्तों को बहुत ज़्यादा भुगता है, ठीक है। तो ये सिचुएशन मुझे कार्ड टू की लग रही है। अगर आपको कुछ भी कनेक्टिविटी इस रीडिंग से फील होती है तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट रीडिंग में यानी कि कार्ड नंबर थ्री में मिलती हूँ गाइस।
हेलो गाइस, अब नंबर है कार्ड नंबर थ्री का, ठीक है। जिन्होंने भी कार्ड नंबर थ्री के बारे में किसी इंसान को सोचा है, ठीक है, आपने किसी इंसान को सोचकर कार्ड नंबर थ्री चूज़ किया है तो ये कार्ड क्या कहता है मैं बताने वाली हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले ट्वेंटी नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा या फिर टू नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो टू की एनर्जी से मुझे ऐसा लगता है कि इस इंसान के पास चॉइसेस हैं, पर ये आपके बारे में इमेजिन ज़्यादा करते हैं, ठीक है। इनको स्टिल जैसे कहते हैं थोड़ा सा धुंधलापन है, ये इमेजिन करते हैं पर धुंधलापन है, क्लियरिटी आपके रिलेशनशिप में नहीं नज़र आ रही, ठीक है। कुछ धुंधलापन है इसीलिए साफ साफ नज़र नहीं आ रहा। इनके अभी फ़िलहाल कह लें कि दो राहे पर हैं, ठीक है। ये कुछ जैसे डिसाइड नहीं कर पा रहे आपके लिए, लेकिन इमेजिन करते हैं तो आप ही आप ही की शक्ल इनको दिखाई देती है, ठीक है। जब भी अपने पार्टनर के बारे में या आपके बारे में इमेजिन करते हैं तो ये ऐसा ही सोचते हैं कि मेरा लाइफ पार्टनर ऐसा हो। तो आपके बारे में ये क्या सोचते हैं इंसान, यही सोचते हैं कि आप ड्यूल माइंड हो रहे हो, आपके दिमाग में क्लियरिटी नहीं है, आप जैसे कहते हैं ना कि दो दो चेहरे लेके घूम रहे हो, बाहर से कुछ अंदर से कुछ दिखा रहे हो, आपको क्लियरिटी नहीं है, इस तरह की बातें। लेकिन इमेजिन आप बहुत ज़्यादा करते हो, ठीक है। ओवर थिंकिंग भी हो सकती है, डेफिनेटली आप ओवर थिंकिंग करते हो, इमेजिन करते हो, इस तरह से मुझे यहाँ पे कार्ड बता रहा है। तो ये इंसान आपके बारे में यही सोचता है कि आप इमेजिन तो बहुत करते हो लेकिन स्टिल कन्फ्यूजन में हो, इस तरह की बातें सोच रहा है आपके लिए, ठीक है। चलिए और, और देखते हैं हम और क्या सोच रहे हैं, यूनिवर्स हमें गाइड करें। कार्ड नंबर थ्री वाले क्या सोचते हैं आपके बारे में, कार्ड नंबर थ्री वाले क्या सोचते हैं, कार्ड नंबर थ्री वाले क्या सोचते हैं आपके बारे में, जिनका नाम सोचकर आप ये कार्ड नंबर थ्री चूज़ किया है वो इंसान आपके बारे में क्या सोचते हैं। ओके, सबसे पहला कार्ड है टू ऑफ वॉन्ड्स। जैसे कि मैंने कहा टू टू की एनर्जी आ रही है, इनके पास दो चॉइसेस हैं। सब सबसे पहला ही कार्ड मुझे बता रहा है कि ये आपका वेट कर रहे हैं पर इनके पास चॉइसेस हैं, क्योंकि इंसान पेशेंटली वेट कर रहे हैं कि आपके साथ रिश्ता कब आगे बढ़े। इन्होंने कुछ डिसाइड नहीं किया, आपके साथ कोई और भी है इनकी ज़िंदगी में या फिर ऑप्शन है इनकी ज़िंदगी में जिसको लेकर ये कन्फ्यूजन में है। और कन्फ्यूजन मैंने अभी बताया आपको कि इस कार्ड से भी मुझे पता लग रहा था ये इंसान अभी कन्फ्यूजन में है, इनके पास ऑप्शन है, कहाँ जाएँ, कैसे डिसीजन लें, इनको समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। चलिए और देखते हैं और क्या है। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, ये मैरिज की सोच रहे हैं, स्ट्रगल के बावजूद आपके साथ विक्टोरियस होना चाहते हैं, क्योंकि इनको जो है दुविधा से अगेन देखिए बॉटम वाला कार्ड टू नंबर का है, टू ऑफ सॉर्ड्स, ये कन्फ्यूजन में है क्योंकि इनके पास दो ऑप्शन है, बिल्कुल माइंड इनका डेफिनेटली दो ऑप्शन में उलझा हुआ है, लेकिन विक्टोरियस आपसे होना चाहते हैं। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, स्ट्रगल के बावजूद ही आपके साथ शादी ब्याह की सोच रहे हैं, ठीक है। इस तरह की आपके साथ और क्या सोच रहे हैं ये डेफिनेटली इनको लगता है कि आपके इनके रिलेशनशिप में चीज़ें बहुत ईजी नहीं हैं, इसलिए बहुत हार्ड वर्क करके भी आपके साथ जीत हासिल करना चाहते हैं। और क्या सोच रहे हैं, सेवन ऑफ कप्स, अगेन एक कन्फ्यूजन वाली एनर्जीज आ रही है। ये आपके बारे में यही सोच रहे हैं कि आप कन्फ्यूजन में हो, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, आपको रास्ता नहीं मिल रहा है कि क्या करना चाहिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आप प्यार तो करते हो पर प्यार में आपको जैसे हिम्मत और ताकत नहीं है, ठीक है, स्ट्रगल फेस करने की आदत नहीं है, ठीक है, या कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ों को लेकर आप कन्फ्यूजन में हो, ठीक है। एक ही नहीं बहुत सारे मसले हैं जो उनको लेकर आप कन्फ्यूजन में हो। तो इंसान आपके बारे में पूरी तरह यही सोचते हैं कि आप इमेजिन तो बहुत करते हो, इनको पसंद भी करते हो, बट आप क्लियरिटी इनको नहीं देते हो। और क्या है, यस, ये इंसान आपके बारे में ये सोचते हैं कि आप थोड़ा सा अपने तरीके से चलते हो, ठीक है, आप अपने आप को कंट्रोल करते हो, आप अपनी फीलिंग्स को, भावनाओं को नहीं बताते हो, क्योंकि जो है थोड़ा सा आपकी जैसे कहते हैं ना एज तो काफ़ी अच्छी है पर आप इमेच्योर बिहेव करते हो, आपको जानने की कोशिश करें इंसान, ठीक है। आपके बारे में यही सोचते हैं कि आप जो है अपने आप को रोकते हो, आप बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं ना रेस्पॉन्सिबल पर्सन हो, लेकिन कहीं ना कहीं शो ऐसा करते हो कि माई वे और हाईवे चलना है, ठीक है। कहीं ना कहीं आप सबको खुश रख के चलने वालों में से हो, ना तो इधर ना उधर, सबको खुश करके चलने वालों में से हो। तो ऐसे में किसी एक के बारे में आपको डिसाइड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। इस तरह की बातें आपके सोच रहे हैं कि जहाँ पे आप जो है अपने तरीके से माई वे और हाईवे चलना चाहते हो, इवन सबको प्रोटेक्ट करके रखना चाहते हो, ठीक है, सबकी सोच कर चलने वाले इंसान हो, बट इसमें कहीं ना कहीं आपका डिसीजन जो है पेंडिंग रह जाएगा, ठीक है। ओवरऑल पेज ऑफ वॉन्स आप कहीं ना कहीं जैसे इस तरह की बातें सोचते हैं, आप थोड़े से इमेच्योर हो, आपको जानना मुश्किल है, आपको समझना मुश्किल है। ये इंसान आपको ना तो पहचान पाए है, ना आपकी जैसे कहते हैं आपके लिए इनका विज़न भी क्लियर नहीं है। ये आप जो कन्फ्यूजन में भरे रखते हो, इनको आपकी तरफ से कोई क्लियरिटी नहीं मिलती, तो ये आपके बारे में यही सोचते हैं कि आप बहुत ज़्यादा माई और हाईवे चलने वाले हो, ईगो में हो आप, ठीक है, पूरी तरह क्लियर नहीं बताते हो, आपके बारे में ये उलझन में है तो आपने उलझन में डाल रखा है, ठीक है। इस तरह से दो दुविधा में आप हो और इनको कुछ क्लियरिटी नहीं दे रहे हो, ये ये आपके बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। और चलोगे आप अपनी तरीके से, इसलिए इनको आप पे भरोसा नहीं है। आप अपनी स्थिति परिस्थिति को कंट्रोल करके रखते हो, अपने तरीके से काम करते हो, तो इनको जैसे लग रहा है कि आपके साथ चीज़ें बहुत ज़्यादा मुश्किल ही होगी, आसान नहीं होगी, ठीक है। तो ये थर्ड नंबर वालों की कनेक्टिविटी है। अगर आपको कुछ भी कनेक्टिविटी <laughs> फील होती है इस रीडिंग से तो आप ज़रूर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट रीडिंग में फिर से मिलती हूँ गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।